स्वागत है दोस्तों आपका मेरे एक और video में। दोस्तों आज की इस video में हम भगवान Krishna के ऊपर बनाए गए एनिमेशन शोज़ के बारे में बात करेंगे। Krishna के ऊपर जो कार्टून सीरीज़ आई है वो है 2008 में Krishna aur balram, 2009 में little Krishna और 2010 में roll no 21। ये जो तीनों सीरीज़ हैं इनकी स्टोरीज़ तो एक दूसरे से थोड़ी अलग है, लेकिन तीनों सीरीज़ में एक चीज़ कॉमन है कि ये तीनों सीरीज़ भगवान Krishna के ऊपर बनाई गई है। दोस्तों आज मैं इन्हीं तीन सीरीज़ के बारे में बात करूंगा, लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe करना मत भूलना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों जो सबसे पहले जो सीरीज़ आई थी वो थी Krishna aur balram, जो कि 2008 में आई थी। इसके क्रिएटर rajiv chilaka थे। इन्होंने chhota bheem और लव कुश जैसे कई सक्सेसफुल शोज़ क्रिएट करे हैं। इस सीरीज़ को 2008 से लेकर 2010 तक कार्टून नेटवर्क में दिखाया गया था और इस शो ने बहुत कम समय में बहुत ज़्यादा पॉपुलैरिटी गेन कर ली थी। दोस्तों जो कार्टून नेटवर्क इंडिया चैनल है उसके लिए बनाया गया फर्स्ट ओरिजिनल इंडियन शो भी Krishna पर ही आधारित था, जो था roll no 21। Roll no 21 को 2010 में टेलीकास्ट करा गया था। इसे स्टार्टिंग में animasia studio ने प्रोड्यूस किया था, लेकिन बाद में इसकी फर्दर प्रोडक्शन का काम कॉस्मोस माया स्टूडियो ने संभाला था, जो मोटू पतलू, शिवा जैसे कई एनिमेशंस को प्रोड्यूस कर चुकी है। दोस्तों इस शो का प्लॉट तो lord krishna पर ही बेस्ड है, लेकिन जो इसकी स्टोरी है वो पूरी तरह से अलग बनाई गई है। ये सीरीज़ मॉडर्न ज़माने में प्लेस करके बनाई गई है। इसमें एक Krishna नाम का लड़का होता है जो अपनी बाकी दोस्तों के साथ एक अनाथालय में रहता है। उस अनाथालय का जो प्रिंसिपल कनिष्क होता है वो पूरी दुनिया पर राज करना चाहता है, लेकिन Krishna उसके बुरे इरादों को कामयाब नहीं होने देता। राइटर का कॉन्सेप्ट ये है कि जो कनिष्क है वो कंस का पुनर्जन्म है, जो दोबारा से पूरी दुनिया पर राज करना चाहता है, और उसे रोकने के लिए Krishna है जो कि भगवान Krishna का पुनर्जन्म है। इस शो का नाम roll no 21 इसलिए रखा गया है क्योंकि इसमें जो Krishna होता है उसका रोल नंबर भी 21 है। अब दोस्तों जो अगला और तीनों में से जो मेरा फेवरेट है वो है little Krishna. दोस्तों जो इस शो का प्लॉट और स्टोरी है वो पूरी तरह से Krishna जी की रियल स्टोरी पर ही बेस्ड है। सारे लोग, जगहें, असुर सब सेम है। और दोस्तों जो इस सीरीज़ की जो सबसे खास बात है वो है इसका एनिमेशन। अगर आपने ये सीरीज़ देखी होगी तो मैं यकीन के साथ कह सकता हूँ कि ये एनिमेशन आपको बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा। ये सीरीज़ 2009 में आ गई थी और 2009 के कार्टून शो में इतना टॉप क्वालिटी का एनिमेशन होना ये खुद में एक बहुत कमाल की बात है। इसका एनिमेशन आज के कई कार्टून शोज़ के एनिमेशन से लाख गुना अच्छा है। दोस्तों इस सीरीज़ का एनिमेशन का काम इसके लॉन्च से 6 साल पहले ही शुरू कर दिया गया था, जबकि जो इंडियन एनिमेशन इंडस्ट्री थी वो अराउंड 2010 में डेवलप होना शुरू हुई थी। दोस्तों, इस सीरीज़ का एनिमेशन इतना अच्छा इसलिए है क्योंकि इसे इंडियन स्टूडियो के साथ साथ कई अमेरिकन एनिमेटर्स और वीएफएक्स आर्टिस्ट ने भी मिलकर बनाया है। लेकिन दोस्तों, सिर्फ एनिमेशन ही एक चीज़ नहीं है जो इसे खास बनाती है। इसमें दिखाए गए सीन्स, डायलॉग्स, बैकग्राउंड म्यूज़िक सब बहुत ही ज़्यादा अच्छे बनाए गए हैं। इस सीरीज़ का बस एक सीज़न आया था जिसमें सिर्फ तेरह एपिसोड थे, लेकिन कमाल की बात तो ये है कि ये सीरीज़ फिर भी बाकी दो सीरीज़ से ज़्यादा पॉपुलर है। दोस्तों, जो इस सीरीज़ की सबसे अच्छी चीज़ मुझे लगती है वो है इसकी प्योरिटी। इसमें जो Krishna जी की जो स्टोरी बनाई गई है वो बिल्कुल प्योर रखी गई है और उसमें कोई एक्स्ट्रा चीज़ें नहीं जोड़ी गई है। तो इन तीनों सीरीज़ में से आपकी फेवरेट सीरीज़ कौन सी है कमेंट में ज़रूर बताना। तो बहुत जल्द मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।